अभिनेता Mukesh Khanna किसी परिचय के मोहताज नहीं है। बी आर चोपड़ा की महाभारत में Bhishma Pitamah की भूमिका और Shaktimaan में एक सुपर हीरो का किरदार निभाने वाले Mukesh Khanna को बड़े से लेकर बच्चे तक हर कोई जानता है।
सवाल तुम्हारे दोस्त और दोस्ती का।
बॉलीवुड से लेकर छोटे पर्दे तक अपने दमदार अभिनय से लोगों का दिल जीतने वाले अभिनेता Mukesh Khanna को भला कौन नहीं जानता। वो भारत के पहले सुपर हीरो है। उन्होंने Shaktimaan बन बच्चों से लेकर बूढ़ों तक के दिलों पर राज किया। Mukesh Khanna ने टीवी शो Shaktimaan में एक सुपर हीरो के किरदार निभाया था, जिसमें वो हवा में उड़ते और दुश्मनों को धूल चटाते हुए देखे थे। नब्बे के दशक में हर किसी की जुबां पर Shaktimaan का नाम ही रहता था। इसके अलावा उन्होंने बी आर चोपड़ा के टीवी शो महाभारत में भीष्म के पितामह का रोल निभाकर वाहवाही लूटी थी। तो दोस्तों, हम आपको Mukesh Khanna की family से रूबरू करवाने जा रहे हैं। साथ यह भी बताएंगे कि वो आज कहां और क्या करते हैं, कैसे दिखते हैं। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। Mukesh Khanna के जन्म 23 जून उन्नीस सौ अट्ठावन को मुंबई में हुआ था। Mukesh Khanna ने चंद्रकांता, यू, ब्रह्मा, एहसास और मर्यादा जैसे सीरियल में भी काम किया। मुकेश का हर किरदार अपने आप में यूनिक होता था। लेकिन कुछ सालों बाद Mukesh Khanna स्क्रीन और नजरों से ओझल हो गए। Mukesh Khanna की इतनी उम्र हो गई और उन्होंने शादी नहीं की। Mukesh Khanna भले ही फिल्म इंडस्ट्री से दूर हो गए, लेकिन आज वो ऐसा काम कर रहे हैं जिस पर लोगों को गर्व होगा। मुकेश आने वाली पीढ़ी को एक्टिंग में महारत हासिल करना सिखा रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक Mukesh Khanna दूरदर्शन पर Shaktimaan दिखाने के बदले 10 लाख देते थे। अचानक दूरदर्शन ने यह रकम बढ़ाकर 40 लाख कर लिया। उस वक्त विज्ञापनों का इतना प्रचलन नहीं था। ऐसे में Mukesh Khanna के लिए इतने पैसे देना काफी मुश्किल हो गया था। आखिरकार Mukesh Khanna को यह सीरियल बंद करना पड़ गया। कहा तो यह भी जाता है कि Mukesh Khanna राजनीति के शिकार हुए थे, क्योंकि उनका यह शो उन दिनों पॉपुलरिटी के चरम था। कहां से मिला गंगाधर के लुक का आइडिया? Shaktimaan में गंगाधर का किरदार एक अमेरिकी कॉमेडियन जेरी लुइस से प्रेरित था। इस बात का खुलासा खुद अभिनेता Mukesh Khanna ने अपने एक इंटरव्यू में कहा था। उन्होंने स्वीकार किया कि हिरन के दांतों का विचार जेरी लुइस से लिया गया था। आपको बता दें कि अमेरिकन कॉमेडियन ने इस लुक को एक फिल्म द family ज्वेल्स में कैरी किया था। कभी दोस्त तो कभी स्टाफ से पैसे लेकर शुरू किया था Shaktimaan. Mukesh Khanna ने बताया था कि Shaktimaan शुरू करने के लिए मेरे पास पैसे नहीं थे, इसलिए मैंने अपने दोस्त से मदद मांगी। उसने मेरे सीरियल में 8 लाख रुपए इन्वेस्ट किए, लेकिन यह बात मुझे पसंद नहीं आई कि पूरी मेहनत मैं करूं और वो 8 लाख लगाकर 50% का पार्टनर बन जाए। इसलिए मैंने उसे ब्याज समेत 16 लाख लौटा दिए और फिर मैंने अंबू मुरारका से मदद मांगी। उन्होंने बिना किसी ब्याज के 75 लाख रुपए दे दिए, जिसे मैंने 2 साल बाद वापस लौटा है। आपको बता दें कि Shaktimaan के मेकिंग के दौरान कई बार ऐसा समय भी आया जब बजट की कमी के कारण Mukesh Khanna को अपने स्टाफ से पैसे मांगकर शो की शूटिंग पूरी करनी पड़ती थी।
कैसे मिला पितामह भीष्म का किरदार? महाभारत में शकुनी का किरदार निभाने वाले गुम्फी पेंटल शो के कास्टिंग डायरेक्टर्स में से एक थे। उन्होंने ही Mukesh Khanna को महाभारत में अर्जुन, कर्ण, कृष्ण और भीष्म में से किसी एक किरदार के लिए ऑडिशन देने के लिए बुलाया था। पंद्रह फिल्मों में काम करने के बाद भी Mukesh Khanna गेटअप में आए और ऑडिशन दिया। कुछ समय बाद गुम्फी पेंटल ने कॉल कर कहा कि बी आर चोपड़ा साहब चाहते हैं कि आप दुर्योधन का रोल करो, लेकिन मुकेश ने साफ इनकार कर दिया। लेकिन गुम्फी पेंटल उन्हें शो में कास्ट करना चाहते थे, इसलिए उन्हें मुकेश को गुरु द्रोणाचार्य का रोल ऑफर किया। Mukesh Khanna ने हामी भर दी, लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। भीष्म पितामह का रोल निभाने वाले एक्टर विजेंद्र घाट के किरदार में फिट नहीं बैठ पाए और बी आर चोपड़ा ने यह रोल Mukesh Khanna को दे दिया। कॉस्ट्यूम और दाढ़ी से होती थी परेशानी। बी आर चोपड़ा जी जी से मांगा था कूलर। हालांकि Mukesh Khanna ने आगे कहा कि वह सेट पर शूट के दौरान कूलर का इस्तेमाल किया करते थे। उन्होंने बताया कि हम फिल्म सिटिंग सिटी में शूटिंग करते थे जो पूरी तरह से एयर कंडीशन थी। चूंकि मेरे कॉस्ट्यूम काफी भारी थे और ऊपर से लंबी व भारी दाढ़ी, तो मुझे बहुत ज्यादा पसीना आता था। पूरे दिन वो दाढ़ी मुझे पहननी पड़ती थी। इससे मुझे बहुत ज्यादा गर्मी और इरिटेशन महसूस होती थी। इसलिए मैंने बी आर चोपड़ा जी से रिक्वेस्ट की थी कि वह मुझे सेट पर कूलर यूज करने की इजाजत दे। Mukesh Khanna ने आगे कहा कि दाढ़ी ऐसी थी कि शूट खत्म होने के बाद भी मुझे उसमें आफत महसूस होती थी। बाद में मैं इससे इतना तंग आ गया कि दाढ़ी के कारण मैंने पंद्रह फिल्में रिजेक्ट कर दी थी, क्योंकि उनमें मेरे किरदार को दाढ़ी रखनी थी। उन्हें झोन से बाहर निकलने के लिए मैंने Shaktimaan का निर्माण किया, जहां मैं एक अलग ही अवतार में नजर आया। Mukesh Khanna की टीवी पर एंट्री तो काफी सालों बाद हुई थी। उससे पहले उन्होंने साल उन्नीस सौ इक्यासी में आई फिल्म रूही से बॉलीवुड में कदम रखा था। उससे बाद तो उन्होंने फिल्मों की लाइन से लगा दी थी। सौगंध, सौदागर, यालगार, तहलका, रखवाले, मैं खिलाड़ी तू अनाड़ी, मैदान जंग जैसी कई फिल्मों में मुकेश नजर आ चुके थे। क्या असल जिंदगी में भी ली थी शादी न करने की प्रतिज्ञा? क्या आपको पता है कि Mukesh Khanna ने अब तक शादी नहीं की है? जब हाल ही में अभिनेता से शादी के बारे में पूछा गया तो Mukesh Khanna ने कहा कि एक जमाने में यह हर पत्रकार का पसंदीदा सवाल हुआ करता था। आपको बता दें कि मैं शादी के खिलाफ नहीं हूं। लोग अक्सर कहते थे कि Mukesh Khanna ने भीष्म पितामह का किरदार निभाया था, जिसे वो अपने निजी जीवन में ये गोद ले रहे हैं, इसलिए उन्होंने शादी नहीं की। आपको बता दें कि मैं इतना महान नहीं हूं और ना ही कोई भीष्म पितामह बन सकता है। मैंने अपने निजी जीवन में भीष्म जैसा कोई संकल्प नहीं किया, लेकिन मैं यह भी बता दूं कि मुझे से ज्यादा विवाह की संस्था को कोई नहीं मानेगा। मैं शादी के खिलाफ नहीं हूं। शादी किस्मत में लिखी जाती है और मेरी किस्मत में यह नहीं है।
Mukesh Khanna आज पहले के मुताबिक काफी बदले हुए नजर आते हैं, जो कि आप अपनी तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं। आज वो सड़सठ साल के हो चुके हैं। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। बताना है कि आपको Mukesh Khanna की कौन सी मूवी और धारावाहिक सबसे ज्यादा पसंद है। धन्यवाद।